नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से आपके लिए बहुत ही यूजफुल सी वीडियो लाई हूँ। ये बहुत ही छोटे छोटे tips and tips में कोई भी खर्चा नहीं होता है, बट ये tips कब आपके काम आ जाए पता नहीं होता, इसलिए वीडियो को फुल वॉच ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। आज की हमारी फर्स्ट टिप है मटके को लेकर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मटका एकदम से सफ़ेद हो गया है और इसमें पानी ठंडा होना बंद हो गया है, पानी का टेस्ट भी चेंज हो गया है। जब नया मटका लाते हैं तो कितना अच्छा पानी लगता है, ठंडा भी हो जाता है और पानी का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप किस तरीके से पुराने मटके को ही नया जैसा बनाएं तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको लेना है नमक। तो यहाँ देखिए नमक आपको आपके घर में जो आपके खाने में यूज़ होता है वाइट वाला या फिर पिंक सॉल्ट, उसमें से कोई भी नमक ले लेना है। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा नमक मैंने हाथ में ले लिया, वो जो नमक हमने हाथ में लिया था वो डाल देना है मटके के अंदर। हाथ मटके के अंदर नहीं डालना है, सिर्फ नमक डालना है। उसके बाद एक स्क्रबर लेना है, तो यहाँ पर स्क्रबर ले लिया, इसको थोड़ा सा हमने गीला कर लिया है। इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिससे कि जो नमक है अच्छे से चिपक जाए स्क्रबर पर, और थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। उसके बाद इस स्क्रबर से आपको करना है मटके को क्लीन। होता क्या है, जैसे जैसे हम मटके में पानी भरते हैं तो जो इसके छोटे छोटे छेद होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, फिर पानी ठंडा नहीं होता है और पानी का टेस्ट भी ख़राब होता जाता है। तो आपको पंद्रह दिन महीने में इस तरीके से क्लीनिंग करनी है मटके की। नॉर्मली जब आप मटके को भर रहे हैं तो डेली आपको पानी से वॉश करना है, ऊपर ऊपर से अच्छे से, और अंदर पानी डालना है, हिलाकर फेंक देना, हाथ अंदर नहीं डालना है मटके के। बस इस तरीके से आप डेली क्लीन करना है। पंद्रह दिन बाद, महीने बाद इस तरीके से नमक से आपको क्लीन करना है, तो आपका मटका कभी भी पुराना नहीं होगा और पानी एकदम से फ्रिज से भी ज़्यादा ठंडा रहेगा। तो यहाँ देखिए अच्छे से हमने ऊपर से इसको क्लीन कर लिया है। इसी तरीके से रब करना है, जो भी गंदगी थी वो अच्छे से निकल गई है। थोड़ा सा पानी मटके के अंदर डाल दिया। अब जो नमक हमने डाला था उसको चारों तरफ हमें इस तरीके से मिक्स करना है। यहाँ पर आपने देखा मटके के अंदर हाथ नहीं डालना है, फिर से मैं बोल रही हूँ, नहीं तो पानी ठंडा नहीं होगा, मटका खराब हो जाएगा। अब यहाँ पर ऊपर से हमने इसको पानी से धो दिया है और अंदर से भी जो नमक वाला पानी है वो निकाल देना है। फिर इसको साफ पानी से अच्छे से धो देना है तीन चार बार। तो यहाँ देखिए सारा गंदा पानी निकल गया और मटका एकदम से नया हो गया। उम्मीद करती हूँ टिप अच्छी लगेगी। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप के लिए यहाँ पर लिया है हमने सिंदूर। तो यहाँ पर होता क्या है, कभी-कभी ना हम सिंदूर की टिक्की मतलब सिंदूर की बिंदी लगाते हैं, बट वो बिंदी ना गोल नहीं लगती। तो यहाँ पर बस छोटी सी टिप आपको फॉलो करनी है। आपको क्या करना है, पिन लेनी है। आप अपने फॉरहेड पे लगा रहे हो तो आपके दोनों हाथ फ्री होंगे। यहाँ पर मैं आपको हाथ पर लगा के दिखा रही हूँ, थोड़ी सी दिक्कत हो रही है और माथे पे लगाएंगे तो ईजिली लग जाता है। बस पिन को इस तरीके से रखना है और सिंदूर कोई भी एक सीख ले लेनी है, माचिस की तिली लेनी है, सिंदूर में डिप करनी है और लगा लेना है। तो इस तरीके से आपकी गोल बिंदी बनकर तैयार हो जाती है। उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपकी ज़रूर से काम में आई होगी। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने वाला है जूतों को लेकर। कभी-कभी जूते बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं और हमारे घर में पॉलिश नहीं होती है, ख़त्म हो जाती है, तब आप क्या करें, इनको हम वॉश तो नहीं कर सकते, गीले कपड़े से साफ़ करेंगे तो ये ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पर बस छोटी सी टिप आपको फॉलो करनी है।
जब कभी भी आप केला लाते हैं तो केले के छिलके को उठाकर रख दीजिएगा, उसका यूज़ करना है। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा केले का छिलका लेना है, बस इतना सही। तो ये ब्लैक कलर के शूज़ ही नहीं, जो रेड कलर के चमड़े के जूते आते हैं उसको भी आप इसी तरीके से क्लीन कर सकते हैं, कुछ भी ख़राब नहीं होता। बस क्या करना है, जो केले का छिलका है उसको लेना है, अच्छे से जूते पर रब करना है। जब आप इसको रब करेंगे तब आपको लगेगा कि जूता बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, बट परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो में बने रहें, जूते एकदम से नए जैसे हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए हम दोनों जूतों पर अच्छी तरीके से लगा लेंगे। कभी कभी पॉलिश नहीं है या हम कहीं बाहर हैं, जूते बहुत गंदे लग रहे हैं, तो यहाँ पर ये वाला टिप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ देखिए अच्छे से हमने केला से इसको रब कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर कोई कपड़ा लेना है या टिश्यू पेपर लेना है और इस तरीके से इसको क्लीन करना है। जो भी केले के पार्टिकल्स हैं उसको निकाल देना है, तो एकदम से निकल जाते हैं और जूते बिल्कुल से नए जैसे हो जाते हैं। यहाँ पर आप रेड कलर के जूते जो रेड चीफ वाले होते हैं वो भी सारे ही जूतों को अच्छे से साफ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप आपके ज़रूर से काम में आएगी। ये कुछ ऐसे tips हैं जिनमें कोई भी खर्चा नहीं होता और हमारा काम भी बहुत अच्छे से हो जाता है। अगर वीडियो ज़रा सी भी यूज़फुल लग रही है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने वाला है हमारा फिर से जूतों को लेकर। होता क्या है, जब डेली हम जूते पहनते हैं तो जूतों में स्मेल आने लगती है। सॉक्स तो क्या है, हम डेली वॉश भी कर देते हैं बट जूतों को वॉश नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, दो टिप बताऊंगी मैं। आपको लेनी है कॉटन और कॉटन ले लेनी है, दो पीस कर लेने हैं। उसके बाद आपको जो भी परफ्यूम आपको पसंद हो या जिस जो भी फ्रेगनेंस अच्छी लगती हो वो बस हल्का सा इसमें स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने के बाद यहाँ पर आप टिश्यू पेपर भी ले सकते हैं, कॉटन ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो, बस जूतों के अंदर रख देना है। आपकी जो भी बैड स्मेल है वो एकदम से ख़त्म हो जाएगी। नेक्स्ट, आपके घर में कोई सा भी पाउडर है, बस उसकी फ्रेगनेंस थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए। बस ये पाउडर लेना है और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा जूतों के अंदर डाल देना है और इस जूतों को अच्छे से शेक कर देना है, मीन्स पाउडर ना पूरी तरीके से जूतों में फैल जाए। तो इससे आपके जूतों में जो भी बैड स्मेल है और जो भी चीज़ परेशानी हो रही है वो एकदम से ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप आपके ज़रूर से काम में आएगी। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने वाला है हमारा फ़ोन को लेकर। तो जब भी हम फ़ोन चार्ज करते हैं तो कहीं-कहीं स्विचेस ऐसे लगे होते हैं जहाँ पर आपके फ़ोन रखने के लिए कोई भी ऐसा सुविधा नहीं होती है कि आप फ़ोन जब चार्जिंग में लगा रहे हैं तो उसको रख दें। तो आप अगर इस तरीके से चार्जर के ऊपर रखते हैं तो वो गिरने की वजह से टूट भी सकता है और आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए वीडियो को वॉच करना है और इस टिप को फॉलो करना है, तो ये प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एडिसेबल वाले हुक लेने हैं जिसकी तरफ दोनों तरफ डबल टेप लगा रहता है, तो बस वो इस तरीके से यहाँ पर लगा देना है। तो यहाँ पर आपको दो लगाने हैं और आपको मतलब लाइन से लगाना है, ऊपर नीचे नहीं करना है, बस इस तरीके से लगा देना है। अब इजीली जब भी कभी आपको फ़ोन चार्ज करना हो बस चार्जिंग में लगाना है और इस पर आपको हैंग कर देना है फ़ोन, कभी भी नहीं करेगा और ये आपकी प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने वाला है हमारा, एक बाउल लेनी है और बाउल के अंदर हमें डालना है थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पर लगभग एक चम्मच हमने तेल ले लिया है। ये टिप बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हमने एक कप एक चम्मच तेल ले लिया, एक चम्मच ही हमने इसके अंदर पानी डाल दिया है।
अब तेल और पानी को अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो यहाँ पर एक क्रीमी टेक्सचर में आ जाएगा ये जो तेल और पानी है, ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा थिक हो गया है। तो अब हमें यहाँ पर अच्छे से इसको शेक करना है। शेक करने के बाद अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कम पानी डाला है। तो दो तीन बूंद पानी हम और ले लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने थोड़ा सा पानी और ले लिया है। अब इसमें डालेंगे, फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इस तरीके से आपको बनाकर रख लेना है। आप इसको अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा, कब किसको इसकी ज़रूरत पड़ जाए। बहुत ही यूज़फुल सी टिप है। तो यहाँ देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब इसका यूज़ कहाँ पर करना है, अभी देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, इस बार गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ी है तो सभी को घमौरियाँ हो ही जाती हैं। घमौरियों में कितना दर्द हो रहा है, कितनी जलन होती है और कितना ज़्यादा ख़राब लगता है। जब छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं तो ईचिंग होने लगती है, जलन होती है, खुजली होती है। तो ये प्रॉब्लम सभी के साथ होती है, कभी ना कभी किसी ना किसी को घमौरियाँ हो ही जाती हैं गर्मियों में। तो बस ये बना लेना है, इस तरीके का पेस्ट आपको क्रीम बना लेनी है इस तरीके से थिक सी। और जहाँ पर भी आपके घमौरियाँ, मुंह पर हो, पैर पर हो, हाथ पर हो, कहीं पर हो, कमर पर, बैक पर, जहाँ कहीं भी आपके गर्दन पर कहीं भी घमौरियाँ, बस इसको लगा देना है। रात को लगाकर इसको सो जाना है। आपकी घमौरियाँ एक दिन में ही ठीक हो जाएंगी और जो खुजली जलन हो रही थी वो एकदम से बंद हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। तो यहाँ तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप और भी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो इस तरीके की जो पॉलीथीन्स हैं हम सभी के घर में आती हैं, जब भी हमारे कार्ड्स वगैरह आते हैं, पैन कार्ड हो गया, एटीएम कार्ड हो गया, डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, जो भी कार्ड्स आते हैं इस तरीके की पैकेजिंग में आते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। जो पॉलीथीन होती है बहुत ही अच्छी होती है। तो बस इस तरीके की पॉलीथीन आनी है तो उनको फेंकना नहीं है, संभाल कर रखना है। तो बस इसको इस तरीके से कट कर लेना है। तो यहाँ देखिए मैं साइड से जहाँ से हमने इसको फाड़ा है, खोला है, वहाँ से हमने इसको कट कर लिया है। अब इसको यूज़ कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए पॉलीथीन को फोल्ड करना है और एक पॉलीथीन को हम रख लेंगे अपने बैग में। तो इस तरीके की पॉलीथीन्स को हमेशा अपने बैग में कैरी करना चाहिए, ये बहुत काम आती हैं। क्या काम में आती हैं चलिए देख लेते हैं। मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, जब छोटी मोटी शॉपिंग करने जाते हैं तो इस तरीके इसके हैंड पर्स ले जाते हैं अपने हाथ में। होता क्या है, फ़ोन भी साथ में होता है। और अभी इस टाइम पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है और बारिश का पता नहीं होता कब बारिश आ जाए, तो हमें हमारा जो फ़ोन है ना गीला हो जाता है, गीला होने की वजह से पानी भर जाता है और ये फ़ोन ख़राब हो जाता है, तो हमारा हज़ारों रुपए का नुकसान हो जाता है। कुछ फ़ोन होते हैं वाटर प्रूफ होते हैं, बट कुछ फ़ोन वाटर प्रूफ नहीं होते हैं और बहुत जल्दी से ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके की आप पॉलीथीन अपने बैग में रखेंगे तो जब कभी भी बारिश हो तो इसमें अपने फ़ोन को अच्छे से पैक कर लेना है, तो पानी इसके अंदर ज़रा भी नहीं आ जाएगा क्योंकि ये पॉलीथीन बहुत ज़्यादा मजबूत होती है।
और पानी जाने का कोई भी इसमें वो स्कोप नहीं होता, कहीं से फटनी नहीं थी, हाथ में भी आप पकड़कर आराम से आप इसको कैरी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये छोटी छोटी चीज़ें हमारे काम में आ जाती हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, एक कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपको tips_and_tricks कैसे लगे। तो यहाँ पर मैं वीडियो का एंड करती हूँ। वीडियो एंड करने से पहले इस वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और एक कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.